हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं IRFC के बारे में। IRFC के लिए एक बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है यूनियन बजट से रिलेटेड। साथ के साथ हम यहाँ पे बात करेंगे कि आखिर कब तक हमें क्वार्टर थ्री के नंबर्स देखने को मिल सकते हैं। फिर हम यहाँ पे बात करने वाले हैं कि आखिर टारगेट्स क्या रहने वाले हैं IRFC के बजट से पहले और बजट के बाद, और भी बाकी जो भी इंफॉर्मेशन निकल के आ रही है वो मैं आपको इस वीडियो के थ्रू बताने वाला हूं। तो वीडियो आपको अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और मैंने ऑलरेडी विप्रो के क्वार्टर थ्री के जो भी वीडियो है मैंने डाल दी है, वो आप जाके देख सकते हो। साथ के साथ मैंने अपने नए चैनल पे कुछ ऐसे स्टॉक्स के बारे में भी बताया है जो कि यहाँ से आपका जो पैसा है वो डबल ट्रिपल करने की क्षमता रखते हैं। साथ के साथ इस टाइम पे बहुत ही बड़े डिस्काउंट पर मार्केट में अवेलेबल हैं, तो वो भी आप जाके देख सकते हो। अब सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि आखिर जो फ्राइडे का रहा है सिनेरियो IRFC में वो क्या रहा है। तो IRFC में अगर आप यहाँ पे देखोगे तो एक बड़ा मूवमेंट था फ्राइडे के दिन, एक बड़ी तेज़ी आपको देखने को मिली, करीबन तीन साढ़े तीन परसेंट के आसपास की तेज़ी जो है वो आपको देखने को मिल गई थी। यानी कि आप यहाँ पे देखो तैंतीस रुपये पचानवे पैसे के आसपास की जो क्लोजिंग है वो शेयर के अंदर आपको देखने को मिली है। फिर अगर हम यहाँ पे बात करते हैं थोड़ा सा भी लॉन्ग टर्म के बारे में, तो एक साल के रिटर्न्स आपको 43% के आसपास के नज़र आते हैं। और अगर हम शॉर्ट टर्म तो डिस्कस करते ही रहते हैं कि एक महीने में और छः महीने में कितने रिटर्न्स है, वो डेली हम वीडियो में डिस्कस करते हैं, लेकिन एक साल में अगर हम यहाँ पे देखते हैं तो 43% के रिटर्न्स हैं। लेकिन जैसा कि मैं हमेशा से आपको बताता हूं कि रिटर्न्स कमाना या फिर वो इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, मेन चीज़ है कि आप किस टाइम पर स्टॉक में एंट्री ले रहे हो और फिर वहां से आपको जो रिटर्न्स है वो डबल के आसपास मिल जाते हैं। अब जैसे कि अगर आपने 19 अक्टूबर को इन्वेस्ट किया होता, 19 अक्टूबर मतलब उस रेंज की बात कर रहा हूँ जस्ट, तो उस रेंज में अगर आपने इन्वेस्ट किया होता तो आज के टाइम तक आपको यहाँ पे 60% के आसपास के रिटर्न्स मिल गए होते। यानी कि जो रिटर्न्स लोगों ने एक साल में कमाई 43%, वो आप केवल अक्टूबर से लेके जनवरी तक के बीच में ही कमा लेते। तो ये फ़र्क होता है एक सही टाइम पे सही स्टॉक में एंट्री लेने का। अब मैं आपको अगर इसके की मैट्रिसेस दिखाऊं, बहुत ही ज़्यादा इंप्रेसिव है। आप यहाँ पे देखो जो रेड कलर से हाईलाइट है उसका मतलब है कि पी का कंपैरिजन है। सेक्टर का पी है 22 के आसपास और इसका पी केवल और केवल 7, यानी कि 3 गुना कम नज़र आता है। यानी कि अगर आप देखोगे इस वैल्यूएशन पर भी शेयर बहुत ही ज़्यादा सस्ता नज़र आता है। और एक चीज़ मैंने हमेशा से आपको बताई कि पी केवल अकेला मत देखिए, पी को हमेशा कंपनी की ग्रोथ के साथ भी देखना चाहिए। अब वो मैं आगे अभी दिखा दूंगा, लेकिन अगर आप देखते हो तो सेक्टर के डिविडेंड यील्ड से 4 गुनी डिविडेंड यील्ड IRFC देती है। फोरकास्टिंग एंड रेटिंग में 100% फोरकास्टिंग एंड रेटिंग में एनालिस्ट रिकमेंड कर रहे हैं। अब जैसे कि ग्रोथ की बात मैंने करी थी तो ये चार्ट मैंने आपके सामने लगाया है।
आप यहाँ पे देख पाओगे पिछले चार सालों में जो ग्रोथ दिखाई दी है इन टर्म्स ऑफ रेवेन्यू बहुत ही ज़्यादा ट्रिमेंडस नज़र आती है। फिर अगर हम इन टर्म्स ऑफ प्रॉफिटेबिलिटी के बारे में बात करें तो वो तो आपको पता ही है कि कंपनी अभी इस पोजीशन पे अपने हाईएस्ट नेट प्रॉफिट पे ट्रेड कर रही है। और अगर आप पब्लिक कंपनी के बारे में बात करते हैं, यानी कि सरकारी कंपनीज के बारे में भी अगर हम बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा डिविडेंड इस बारी कंपनी ने दिया है करीबन 902 करोड़ का। तो ये सेंट्रल गवर्नमेंट को पे किया है। चांसेस इस बार ये है कि जब क्वार्टर थ्री नंबर्स आए तो शायद इस बार अपने शेयर होल्डर्स को भी कुछ ना कुछ डिविडेंड कंपनी यहाँ से दे दे। तो ये मैंने आपको जस्ट हालचाल बता दिया। अब मैं आपको लेके चलता हूँ कि आखिर और भी कौन से स्टॉक्स हैं जो कि तेज़ी दिखा रहे हैं और जिनमें आपको सही टाइम पे सही एंट्री लेनी चाहिए। तो स्टॉक निकल के आता है रेलटेल, ये भी आपको पता ही है। अब रेलटेल थोड़ा सा अगर आप देखोगे तो पिछले छः महीने के रिटर्न्स इसके आपको बहुत ज़्यादा तो नहीं दिखेंगे, लेकिन फिर भी बहुत अच्छे हैं, बयालीस परसेंट के रिटर्न्स। अब यहाँ पे अगर हम बात करें तो रेलटेल को भी एक बड़ा यहाँ पे जो ऑर्डर है वो मिला है करीबन दो सौ बानवे करोड़ के दो तीन ऑर्डर्स मिला के, तो उसके बाद से इसमें भी तेजी आनी स्टार्ट हुई। फिर अगर हम बात करते हैं R B N L rail Vikas Nigam limited, इस पर तो स्पेसिफिकली मैंने वीडियो भी बनाई थी। तो यहाँ पे आपको फ्राइडे को अपर सर्किट लगते हुए देखने को मिला, करीबन 79 या 80 रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा है। टारगेट सीधा सीधा निकल के आते हैं 100 रुपये से ऊपर के, क्योंकि शेयर ने जो उछाल दिखाया ना पिछले छः महीनों में 160% के रिटर्न है पिछले छः महीनों में 160% के। आप समझ पा रहे हो कि अगर आपने थोड़ा सा भी इसमें देखा होता, इस स्टॉक को कवर किया होता और थोड़ा सा भी अगर आपने सही टाइम पे एंट्री ली होती तो केवल छः महीने के अंदर 160% के रिटर्न्स मिल गए होते। अब मैंने इन सब के स्टॉक्स के जो भी आ, जो भी यहाँ पे ऑर्डर्स निकल के आ रहे थे, रीज़न निकल के आ रहे थे, वो बता दिया। अब बात कर लेते हैं डायरेक्टली बजट में क्या चीज़ें हो सकती हैं। अब सबसे पहले यहाँ पे अगर आप देखोगे तो जो आम बजट आएगा, यानी कि जो यूनियन बजट रहेगा, उसमें सरकार का जो फोकस रहेगा वो स्पेसिफिकली बात करें तो दो पर्टिकुलर सेक्टर्स हैं, जैसे कि रेलवे सेक्टर और साथ के साथ रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा फोकस्ड एरिया नज़र आता है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन इस बार बजट में जो रेलवे का एलोकेशन है वो पहले के कंपैरिजन में बहुत अच्छी खासी परसेंटेज के साथ बढ़ा सकती हैं, ऐसा अनुमान यहाँ से निकल के आ रहा है। और पिछले कुछ दिनों में एक बैठक में कुछ सजेशंस भी दिए गए थे। अब वो तो ये देखना बाकी होगा कि कितना इनको इम्प्लीमेंटेशन होने वाला है, लेकिन यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एक अच्छा खासा बजट और पहले के कंपैरिजन में बहुत बड़ा बजट मिलने वाला है। एग्जैक्टली फिगर्स कितने रह सकते हैं तो यहाँ पे जो उमेश चौधरी हैं, जो कि आपको टीटागढ़ वैगन्स एमडी और सीईओ नज़र आते हैं उनके, तो इन्होंने बजट की एक्सपेक्टेशन रखी है करीबन टू ट्रिलियन की।
दो ट्रिलियन रुपीस के आसपास का जो ओवरऑल आउटले है वो इंडियन रेलवेज को मिल सकता है, ऐसी एक्सपेक्टेशंस लगाई जा रही है। आप यहाँ पे देख पा रहे होगे, अच्छे से बताया गया है और फिर साथ में ये भी बताया गया है कि इस अमाउंट को कहाँ पे यूज़ किया जाएगा। न्यू लाइंस यहाँ पे आपको बनती हुई नज़र आएंगी, इलेक्ट्रिफिकेशन जो रेलवे लाइंस का है उस पर बहुत ज़्यादा फोकस है। साथ के साथ सिग्नल सिस्टम कभी-कभी जो दिक्कत करता है उसमें भी इन्हांस करने का पूरी तरीके से यहाँ पे बताया जा रहा है। फिर एक और अगर आप यहाँ पे चीज़ें देखोगे तो वंदे भारत ट्रेन्स का भी काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पे हाइप बनाया जा रहा है कि इस बार और वंदे भारत ट्रेन्स का जो चीज़ें हैं वो बताई जा सकती है। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो कुछ और ट्रेन्स का भी जनरेशन के लिए बताया जा रहा है। जैसा कि मैंने आपको थंबनेल पर भी मेंशन किया है कि मर्जर इस बार ही देखने को मिल सकता है, तो ये कोई फेक न्यूज़ नहीं है या फिर जस्ट कोई क्लिक वेट नहीं है, ये रियलिटी है। यहाँ पे आप देखो बजट 2023 में रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए आवंटन बढ़ाने यानी कि एलोकेशन इंक्रीज करने और रेलवे पीएसयूज के विलय का ऐलान कर सकती हैं निर्मला सीतारमन। विलय का मतलब मर्जर होता है, तो जो भी कंपनीज, जैसे मैंने आपको इंफ्रा की कंपनीज बताई रेलवे की, या फिर और भी डिफरेंट डिफरेंट जो भी रेलवेज कंपनीज हैं जो काफ़ी हद तक सेम काम कर रही हैं, उनको मर्ज कर दिया जाएगा एक बड़ी कंपनी के साथ और फिर वहाँ से उनकी वर्किंग स्टार्ट करी जाएगी। तो यहाँ पे आप पूरी रिपोर्ट भी अच्छे से पढ़ सकते हो, मैंने आपको शॉर्ट एंड क्रिस्प मैनर में बता दिया है कि क्या यहाँ पे प्लानिंग हो रही है। 90% चांसेस हैं कि इस बार आपको बहुत बड़े-बड़े मर्जर रेलवे सेक्टर में मिल जाएं, लेकिन बहुत बारी ऐसा होता है कि जो हम एक्सपेक्टेशंस लेके चलते हैं सरकार वो चीज़ नहीं सोच रही होती है। तो अब वो तो एग्जैक्टली फर्स्ट ऑफ फेब को हमें पता चली जाएगा कि एग्जैक्टली क्या निकल के आता है। आप लेकिन कमेंट में ज़रूर बताइए कि अगर यहाँ से मर्जर होता है तो किन किन कंपनी का होना चाहिए और कितना हद तक ये मर्जर जो है वो फ़ायदा करेगा या फिर नुकसान करेगा रेलवे कंपनीज को। वीडियो के कमेंट में ज़रूर बताइए। वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।